एनसीईआरटी का सिक्स्थ क्लास का polity का जो चैप्टर किया था उसके बेस पर डिफरेंट मैक्सिमम क्वेश्चन बने हैं, उसको इस पार्ट वन में डिस्कस कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन विच टर्म डिस्काई इसमें बेसिकली जो diversity से रिलेटेड टर्म्स हैं उसमें difference हैं, वो कंसेप्ट के एग्जांपल्स हैं, उनको वेरीफाई करेंगे। Which term describe as recognition and acceptance of difference among individual और group based on characteristics such as race, ethnicity, gender, sexual orientation और रिलीजन। uh, हिंदी में है कौन सा शब्द नस्ल, जातीय, लिंग, यौन अभिव्यवस्था, धर्म जैसी विशेषताओं के आधार पर व्यक्तियों या समूहों के बीच मतभेद की पहचान और स्वीकृति, ये चीज़ पॉजिटिव बनाती है। तो पॉजिटिविटी इसमें कौन सा, ये तो गलत होगी, ये इंग्लिश में देख लेते हैं ऑप्शन क्या है। sterotyping घसा पिटा आ रहा है, वहाँ घसा पिटा नहीं आएगा। स्टीरियोटाइपिंग तो नॉर्मली जो नेगेटिव कंसेप्ट हैं वो स्टीरियोटाइपिंग नेगेटिव भी है, पॉजिटिव भी हो सकती है, लेकिन क्योंकि ये रॉन्ग जनरलाइजेशन है, टी से हमने थिंकिंग पर रॉन्ग बिलीफ है, बिलीफ भी से रॉन्ग कॉग्निशन है, दैट इज़ वाई ये अपवर्ड मूवमेंट के लिए सोसाइटी को डेवलपमेंट की तरफ नहीं लेके जा रहा, बेशक ये पॉजिटिव क्यों ना हो, है ना। तो ये पॉजिटिव हमने चैप्टर में किया था। प्रिजुडिस हमेशा ही नेगेटिव होगा, डिस्क्रिमिनेशन पॉजिटिव नेगेटिव भी होगी, पॉजिटिव भी होगी, diversity पॉजिटिव ही होगी, ये मेन अब है। तो एक्सेप्टेंस है, स्वीकृति है, that is why diversity is right answer here. Second question है which of the following involve biased, ये सभी बायस्ड हैं, नेस है, लेकिन सिर्फ diversity में या difference वो टर्म में नहीं है। जजमेंट और एटीट्यूड, अब एटीट्यूड आ गया तो ये फीलिंग का, अफेक्शन का, दिल का पार्ट पहले बनता है। हेल्ड बाय इंडिविजुअल और group about other based on pre conceived notion. तो इसमें क्या क्या है, <clears throat> क्योंकि sterotyping हमने किया था कि ये टी से थिंकिंग कॉग्निशन से ज़्यादा है, यहाँ एटीट्यूड है, तो एटीट्यूड ये ई याद रखी थी हमने, ये भी ई याद रखी, इमोशन से रिलेटेड है, तो ये राइट आंसर ए प्रिजुडिस है। डिस्क्रिमिनेशन ए से एक्शन, एक्शन पर बेस्ड है। inequality जो इनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्स, क्या क्या आप बांटते हो क्या हो, है ना, ये है। हिंदी में भी ये है आपका सेकंड, तो राइट आंसर ये क्या है कि पूर्वाग्रह। नेक्स्ट है क्वेश्चन, कौन सा शब्द व्यक्तियों या समूह के बीच अवसरों, संसाधनों और व्यवहार के असमानताओं या अंतर का वर्णन करता है। अब असमानता, असमानता ये तो मैचिंग सीधी होगी, राइट आंसर मिल गया। यहाँ पर <clears throat> फिफ्थ क्वेश्चन है difference opportunity term describe disparities, वहाँ डिस्पैरिटी या वहाँ inequality, देखा हिंदी में uh, सीधा पकड़ा गया। Difference in opportunity, resource and treatment among individuals और ग्रुप्स, हाँ वहाँ पकड़ा नहीं गया, वहाँ हमने फंस जाना है। यहाँ डिस्क्राइब करता है disparities, differences, opportunities, resources and treatment among group. अगर तो जो रिसोर्सेज की बात है वहाँ पर inequality आना है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये डिफ़िकल्ट कैसे बनता है, ये तो stereotyping रिजेक्ट हो रहा है, थिंकिंग की बात नहीं हो रही, प्रिजुडिस की नेगेटिव, सिर्फ नेगेटिव की बात नहीं हो रही कि अगर यहाँ एक्शन से ओरिएंटेड, एक्शन से ओरिएंटेड, एक्शन बेस्ड बिहेवियर ऐसे टर्म होती तो हमने डिस्क्रिमिनेशन को चूज़ करना था। आ, अब यहाँ पर inequality को चूज़ कर रहे हैं, आ, हिंदी में भी वही गाइडेंस है। अच्छा ये यहाँ ये ट्रीटमेंट शब्द है, ये दोनों में जो अप्लाई हो जाता है, यहाँ भी और यहाँ भी, और ये दोनों कंसेप्ट बहुत ज़्यादा रिलेटेड है। inequality है कि आप रिसोर्सेज, ये वाले वर्ड जो है रिसोर्सेज जो हैं, फॉर एग्जांपल क्लास में यूनिफॉर्म है, आपने लड़कियों को दी, लड़कों को नहीं दी, दिस इज़ inequality. बेशक ये पॉजिटिव inequality है, हाँ, इस लेकिन इसको डिस्क्रिमिनेशन भी बोल दिया जाता है। तो ये कंफ्यूजिंग थोड़ी सी टर्म है, दैट इज़ वाई एक्शन के बेस पर हमने डिसीजन लिया कि फोर्थ वाला राइट आंसर होगा। Which concept involve over simplified belief, belief आ गया ना कि बिलीफ किससे है, थॉट से, assumptions about the particular group और और पीपल, के लड़कियां बहुत नाजुक होती हैं, ये आ गया stereotyping, राइट आंसर ये रहा। और यहाँ पर हिंदी में भी जाना पड़ेगा। यहाँ पर किस अवधारणा में लोगों के विशेष ग्रुप के बारे में अधिक सरलीकृत मान्यताएं धारणाएं शामिल है। सरलीकृत है कि यार लड़के जो हैं वो जो, जो है फिजिकली स्ट्रांग होते हैं, लड़कियां जो हैं वो किचन का काम कर रही हैं, ये सरलीकृत जो है व्यू पॉइंट है। थोड़ा सा बड़ा करना है कि नहीं, ये अगर थोड़ा सा नहीं, यहाँ ठीक है। कौन सी अवधारणा लिंग या विकलांगता जैसी विशेषताओं के आधार पर व्यक्तियों या समूहों के प्रति अन, अनुचित नकारात्मक दृष्टिकोण और भावनाओं को संदर्भित करता है? इंग्लिश में है यहाँ पर आ, ये रहा व्हाट कंसेप्ट है अनजस्टिफाइबल नेगेटिव एटीट्यूड और फीलिंग। ये रहा, हमने कैसे याद रखा था, ये थिंकिंग से रिलेटेड है, ये रिजेक्ट हो गया, ये एक्शन से रिलेटेड है, ये रिजेक्ट हो गया, फीलिंग से रिजेक्टेड ये है, है ना, आ, तो ये एक्सेप्ट हो गया।
inequality तो पदार्थ आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो नॉर्मली, है ना, <clears throat> उसकी बात हुई। राइट आंसर मिल गया हमें। नेक्स्ट चलते हैं, which term describe the unfair treatment और एक्शंस, वो एक्शंस आ गया, टेकन अगेंस्ट द इंडिविजुअल और group based on their gender और डिसेबिलिटी। ऐसे ही यहाँ पर कौन सी अवधारणा, ये कौन सा शब्द व्यक्तियों के समूहों के खिलाफ उनके लिंग या विकलांगता को के आधार पर किए गए अनुचित व्यवहार, व्यवहार कार्य दोनों, ये किसको लेके जा रहे हैं, भेदभाव को, डिस्क्रिमिनेशन को। यहाँ पर लगाएंगे tick, discrimination is right answer. Next है question, which of the following statement is an example of inequality based on gender. अब एग्जाम्पल है नंबर एक inequality, inequality जिसमें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, ये हमने सेंट्रलाइज पकड़ा है। Women are often paid less than men for the same work, ये बिल्कुल बन रही है। Women are believed to be less intelligent, नहीं, ये sterotyping है। Women are denied access to education, discrimination है। Women are assume to be less capable, ये भी uh, जो है sterotyping है, है ना, जहाँ प्रिजुडिस की तरफ जाएगी। लेकिन ये पक्का चला गया कि जो है एग्जाम्पल ऑफ inequality के जो सैलरी है इक्वल डिस्ट्रीब्यूट नहीं की, that is why right answer A है। यहाँ पर हिंदी में भी देखना है तो ये रहा, आप यहाँ से पढ़ लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शब्द तटस्थ सकारात्मक प्रकृति से संबंधित रखता है, which is associated with neutral और पॉजिटिव नेचर। या तो न्यूट्रल है या पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं है। पहले बात की है difference पॉजिटिव है या ज़ीरो न्यूट्रल है, प्रिजुडिस नेगेटिव हमेशा। ये तो बोथ वाला आ गया, तो ये हमारा ये राइट आंसर मिल गया हमें। हिंदी में राइट आंसर होगा यहाँ पर के पूर्व फ़र्क है ना, पूर्व ग्रह का विशिष्ट आधार क्या है, राय, रूढ़िवादिता और अज्ञानता, विविधता, इनमें से कौन सा है? ये रहा right answer. Which of the associated, which is the typical basis of prejudice, prejudice का uh, कौन सा है बेस? प्रिजुडिस में ये बात समझी थी हमने, क्योंकि हम अपने आ, किसी भी प्रैक्टिस को बेस्ट समझते हैं तो दूसरों को इन्फीरियर समझने लगते हैं। ये हमारी फीलिंग है कि दूसरे घटिया हैं, ऐसी फीलिंग। इट मीन्स ये इग्नोरेंस है, लार्जली इग्नोरेंस। ये कल्चर नहीं है कि इसको घटिया ही समझना है, ये कोई ओपिनियन नहीं है। तो ये हम एसोसिएट कर लेते हैं कि ये ग्रुप के सारे इस धर्म के, इस कास्ट के, इसके ऐसे है ना, इस gender के, ये जो है घटिया होते हैं। दैट इज़ वाई इग्नोरेंस पर बेस है। स्टीरियो एंड इग्नोरेंस, इसको हम एक्सेप्ट करेंगे, ये पॉजिटिव आ रहा है दैट इज़ वाई इसको रिजेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर। नेक्स्ट है which term may lead to discrimination in inequality, difference, prejudice, boast and neither. क्योंकि difference तो पॉजिटिव है दैट इज़ वाई ये नहीं होगा, uh, तो बोथ निकल गया, नाइदर निकल गया, क्योंकि ई से ये पक्का नेगेटिव था, ये वाला राइट आंसर हमें मिल गया है। हिंदी में भी ये साथ में देख लेते हैं, यहाँ पर देख लो भैया, यहाँ पर आ जाओ, हाँ ये, ये रहा। कौन सा उदाहरण अंतर को दर्शाता है? नस्ल के आधार पर भेदभाव, सांस्कृतिक विविधता का सराहना करना, दोनों या नहीं। इंग्लिश में क्या है? Which may lead to discrimination inequality, ये हो गया प्रिजुडिस। पूर्वाग्रह, ये कौन सा है? पिछले वाला था ये पूर्वाग्रह। अब ये वाला ये कहाँ आ गया? ये रहा है ना, इसको अब यहाँ पर इंग्लिश में पढ़ेंगे, ये रहा। Which example illustrated difference discrimination based on race, नहीं ये डिस्क्रिमिनेशन है, अप्रिशिएटिंग कल्चरल diversity, ये है बी वाला राइट आंसर। एजर्शन है, एजर्शन के बेस पर क्वेश्चन आते हैं, वैसे ही क्वेश्चन यहाँ पर है, क्योंकि ये थोड़ा लंबा है इसलिए क्लियरली इसको समझना होगा। दोनों ठीक हैं, दोनों गलत हैं, मतलब एजर्शन ठीक है या रीजनिंग गलत है, ऐसे ऑप्शन आते हैं। Our identity encompass aspects such as a lifestyle, language, diet, clothing, uh, recreational activities and cultural celebrations. Uh, is significantly influenced by geography and history. बिल्कुल ठीक है, ये राइट है, ये सीधा एनसीईआरटी में से लिया गया है। Geography determine the resources available to the community shaping their diet. बिल्कुल ज्योग्राफी डिसाइड करती है ना, किसी क्षेत्र में वहाँ नारियल ज़्यादा होते हैं, वहाँ गर्मी ज़्यादा है, वो समुद्री इलाके के साथ जुड़ा हुआ है, कोई पहाड़ों में है, है ना, जैसे लद्दाख और वहाँ की बात एनसीईआरटी में की गई थी साउथ की, है ना, केरला की, तो वो कंपैरिजन में से ज्योग्राफी और हिस्ट्री ही उसमें ज़्यादा डिस्कस हुई है। तो वो डिसाइड करते हैं हमारे कपड़े कैसे हैं। गर्म क्षेत्र में हो तो आप नेचुरली है आपके कपड़े और होंगे, पहाड़ों में कोई और होंगे, सर्दी में वाले इलाकों में कुछ और होंगे। डाइट भी वैसे ही होगी, जो फसल इर्द गिर्द नेचर ने पैदा की है वो ज़्यादा हम खाएँगे। मटीरियल है, रिक्रिएशनल एक्टिविटी है, while historical event and culture heritage influence language, tradition, cultural celebration. तो बिल्कुल दोनों ठीक है, both assertion and resources are reasoning are ठीक, राइट एंड करेक्ट एक्सप्लेनेशन। ए ए वाला हमने राइट आंसर चूज़ किया है। uh, हिंदी में आप ऐसे देख लीजिए, uh, ये रहा, ये हमारा uh, दावा है, ये तर्क है और ये राइट आंसर है। नेक्स्ट है।
विविधता का मुख्य फोकस क्या है? क्या है भाई diversity का? तो सेलिब्रेशन, यहाँ से पता लग गया, celebration difference and acknowledge the value of varied perspective and background, यही राइट आंसर है। नेगेटिवली ये गलत हो गया। फोस्टर एक्सक्लूजन ये नेगेटिव हो गया, है ना। Refer to pre preconceived opinion और एटीट्यूड टुवर्ड्स पर्सन और group on the basis of stereotyping, negative हो गया, और सिर्फ ये पॉजिटिव है, that is why diversity A is right answer. और हिंदी में हम देख लेंगे इसको, ये देख ही लिया है, ये रहा राइट आंसर। नेक्स्ट है, पूर्वग्रह से जुड़ा विशिष्ट रवैया क्या है? Which is the attitude और what is the typical attitude associated with prejudice? Embarrasses, openness, prejudice तो हमेशा नेगेटिव होता है, ओपननेस नहीं होगा, है ना। अगर आपको आंसर नहीं मिलता तो ये देखिए ये पॉजिटिव जा रहा है, क्लोज माइंडेडनेस ये नेगेटिव जा रहा है, इसको पकड़ लीजिए, ये राइट आंसर है। Close mindedness, intolerance and often irrational fear and hatred towards certain group, ये सारा नेगेटिव है, ये राइट आंसर है। प्रमोट सोशल हार्मनी ये पॉजिटिव हो गया, इक्वालिटी पॉजिटिव हो गया, striving for equal opportunity positive हो गया। ऐसे ही हिंदी में आप देख सकते हैं कि इसे सिर्फ बी वाला नेगेटिव बन रहा है, दैट इज़ वाई ये पूर्वग्रह का जो, जो ऑड मैन आउट निकाली है तो ऑड क्या है, बी है, राइट आंसर वही है। जीवन शैली, भाषा, आहार, कपड़े, मनोरंजन, गतिविधि और सांस्कृतिक उत्सव सहित हमारी पहचान का मुख्य रूप में क्या क्या प्रभावित करता है? ये रहा next question. What are primary influence of identity including lifestyle, language, diet, clothing, है ना, recreational activity and cultural celebration. Personal choices नहीं, genetic predisposition, influence of geography and history, right answer. How does geography impact our identity? By determining our genetic disposition, बिल्कुल नहीं। By shaping our cultural practices and tradition, तो ये राइट आंसर ही है, है कल्चरल, इस, इसको इसके साथ कंपेयर करें तो कल्चरल प्रैक्टिसेस है ना और ट्रेडिशन, ये ज्योग्राफी ज़्यादा प्रभावित करती है। राइट आंसर बी है। हिंदी में भी यहाँ देख लेंगे, ये रहा भूगोल हमारे कैसे प्रभावित करता है, हमारी संस्कृति, प्रथाओं और परंपराओं को प्रभावित करता है। हमारी पहचान का कौन सा पहलू ऐतिहासिक संदर्भ से प्रभावित होता होता है? अनुवांशिकता नहीं, सामाजिक संपर्क नहीं, व्यक्तिगत विकल्प नहीं, सांस्कृतिक उत्सव, हाँ इसको कह सकते हैं हिस्ट्री से। ये रहा हिंदी में, इंग्लिश में हाउ डज ज्योग्राफी हो गया। अब ये आ गई हिस्ट्री, जेनेटिक डिस्पोजिशन, ये रहा सोशल, पर्सनल और कल्चरल सेलिब्रेशंस। तो कल्चरल सेली ये भी नहीं आएगा, सोशल भी नहीं आएगा, पर्सनल भी नहीं आएगा, ये तो दोनों डिलीट हो जाएंगे। सोशल और कल्चर में से है आपको कल्चरल ज़्यादा प्रेफर करना होगा यहाँ पर। In what way does the historical context our environment affect our identity? It shape our personal choice, नहीं influence the genetic, no im, uh, impacts our cultural practice and tradition, it determine the social interaction. ये रिपीटेड है क्वेश्चन, राइट आंसर सी है। Which of the following negative stereotype is often associated with villagers? ये एनसीईआरटी की बुक में से ही है। टेक्निकली से भी इग्नोरेंट है, अर्बन ओरिएंटेड है, फैशन फॉरवर्ड है। इग्नोरेंट यहाँ पर आएगा, आ, उनको इग्नोरेंट बोला जाता है, जो कि बिल्कुल गलत है। निम्नलिखित हाँ ये हो गया अज्ञानी। जब कोई पूर्व निर्धारित धारणाओं के आधार पर दूसरों का नकारात्मक मूल्यांकन करता है तो इससे क्या घटता है? ये रहा, when someone negatively judge other based on the predetermined notion, uh, what is this phenomena? Fair assessment, constructive criticism, prejudice, है ना, प्रेजुडिस है right answer. Which of the following characteristics might individual be disrespected for due to prejudice, है ना, eye colour, religious belief, favourite food, favourite movie genre. Naturally है कि रिलीजियस बिलीफ को हम आ, जो है प्रिजुडिस में कि दूसरे का धर्म मेरे से नीचा है, ऐसे जब हम करते हैं तो ये गलत आ, ये हो गया। आंखों का धार्मिक मानते हैं, ये हो गया, है ना। पसंदीदा फिल्म शैली नहीं। पूर्वग्रह का परिणाम अक्सर होता है सहानुभूति समझ नहीं, ये पॉजिटिव हो गया ना, इसको ध्यान से देखना है, ये पॉजिटिव हो गया। आ, विविधता के प्रति गहरा सम्मान पॉजिटिव है। विभिन्न विशेषताओं वाले व्यक्तियों के प्रति सम्मान, ये पॉजिटिव है। मजबूत सामाजिक संबंध, ये भी पॉजिटिव है। ये क्या हो गया? हो, हो ये पॉजिटिव नहीं है, देखा रीड मैंने गलत कर लिया, ये कमी है, ये नेगेटिव हो गया। और ये लॉन्ग टेल भी है, नेगेटिव हो गया, ये ये गलत हो गया था, नेगेटिव है, तो ये राइट आंसर है यहाँ पर, क्योंकि प्रिजुडिस इज नेगेटिव। नेक्स्ट यहाँ पर आ गए हम, ये आई कलर हो गया, प्रिजुडिस रिजल्ट ये हो गया कि लैक ऑफ, ये नेगेटिव है ना, respect for the individual and differing characteristic. What kind of stereotype perpetuate common negative perception about city dwellers? Lazy, nature living नहीं, एग्रीकल्चर एक्सपर्ट, एनवायरनमेंट, ये है लेजी, ये वाला कहा जाता है उनको ज़्यादातर एनसीईआरटी की बुक में है। What is the consequences of believing only one particular way is the best and right way to doing this? हाँ, वेरी बैड। जब यही ज़िंदगी जीने का जो सेंट्रल आइडिया है, यहाँ से गड़बड़ शुरू होने जाती हो जाती है जब आप अपने रास्ते को बेस्ट मानने लगते हो। जब भी बेस्ट मानते हो तभी आप दूसरे को नीचा साबित करने लगते हो या देखने लगते हो। लेकिन बेस्ट वो है जो अगर आपको बेस्ट पता भी चल गया है फिर भी आप दूसरे कुछ भी कर रहे हैं, जब तक वो हर्ट नहीं करते, आ, किसी को तंग नहीं करते, तो आप उनकी रिस्पेक्ट करो हर हालत में। ये, ये मानना, ये इंग्लिश में ये Okay, increase diversity, appreciation, strengthening social connection, limited respect, respect of differing preference, respect कम हो जाती है उससे दूसरों की, ये है। आ, हिंदी में है यहाँ पर कि सीमित सम्मान, ये वाला राइट आंसर था। आ, समावेशिता और सम्मान को बढ़ावा देने के लिए शब्दावली में क्या बदलाव सुझाव दिया गया है? <clears throat> तो लॉन्ग टेल ही है, विकलांग से विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, ये बदलाव किया गया था। एनसीईआरटी की बुक इस चैप्टर में यही बताया गया है। स्वैपिंग डिसेबल्ड वर्ड को रिप्लेस कर दिया गया, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स कहा गया, लेकिन अब ये भी नहीं है, ये भी चेंज हो चुका है। एजर्शन है diversity in including difference in language, religion, religious identity can lead to discrimination when हाँ can lead certain group are perceived as inferior due to their customs and practices। बिल्कुल ठीक है, जब इन्फीरियर आप किसी को समझते हो, ये प्रेजुडिस आ गया। प्रेजुडिस किसको जन्म देती है? डिस्क्रिमिनेट एक्शन को, नेगेटिव को। ऐसे ही स्टीरियोटाइपिंग भी एक्शन को डिस्क्रिमिनेशन या inequality को जन्म देती है। Reasoning discrimination arises from the perception that superiority और inferiority based on the cultural difference leading to the prejudice and unfair treatment of certain group. ये दोनों ठीक हैं और राइट एक्सप्लेनेशन उसकी है। ये हिंदी में भी साथ में देख लेंगे, यहाँ पर हिंदी में एक ही कड़ी में ये सारा दिखाई दे देगा, बिल्कुल ठीक है। गलत फहमियाँ, एक कहाँ क्वेश्चन कहाँ, सामान्य रूढ़िवादिता को चुनौती देने के लिए मुख्य उद्देश्य क्या है? गलत फहमियों को पुष्टि करना, बहिष्कार और प्रोत्साहित करना, यथास्थिति बनाए रखना, नकारात्मक धाराओं को प्रतिकार करना। क्लियर करने के लिए इंग्लिश में ये, ये देख लेंगे। ये what is main objective challenging common stereotyping को क्या करना है? रीइंफोर्स, उनको प्रतिबलन देना, मिस नहीं, ऐसा नहीं करना। देखो ये क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। ये एनकरेजिंग एक्सक्लूजन, ये भी नेगेटिव हो गया। और ये मेंटेनिंग स्टेटस को, ये न्यूट्रल हो गया। काउंटरिंग नेगेटिव परसेप्शन को ख़त्म करना, नेगेटिव नेगेटिव, ये हो गया पॉजिटिव। राइट आंसर अब ये होगा लास्ट। नेक्स्ट है how do individuals in text contribute to challenging stereotyping by conforming rigidly. Rigidly यहाँ पर एक्सट्रीम टर्म आ रही है, वो रॉन्ग आंसर नॉटली नॉर्मली होता है, uh, तो उसको फॉलो करना ये गलत हो गया। By expressing their own feeling and thought, ये अच्छा है। बाय अवॉइडिंग सोशल इंटरेक्शन, ऐसा नहीं कर सकते हम। एडहायरिंग स्ट्रिक्टली टू ट्रेडिशनल, ये भी स्ट्रिक्टली हो गया, रिजिडली हो गया। uh, देखिए ये भी यहाँ से रॉन्ग हो गया, यहाँ से रॉन्ग हो गया, ये न्यूट्रल है, ये हम अवॉइड नहीं कर सकते। ये वाला राइट आंसर बच गया हमारे पास। हिंदी में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर पाठ्य व्यक्ति पर चुनौतीपूर्ण रूढ़िवादिता में कैसे योगदान करते हैं, ये है।
अपनी भावनाओं और विचारों को व्यक्त करके। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए शिक्षण पर विचार करते हुए कौन सी अवधारणा स्वीकृति, सहानुभूति और शिक्षा के समान पहुँच को बढ़ावा देने पर जोर देती है? अलगाव अलग कर देना नहीं, समय समावेश, इंक्लूजन, बहिष्कार नहीं, पृथक्करण नहीं, नहीं, समावेश इज राइट आंसर। यहाँ पर होगी इंक्लूजन इज राइट आंसर, है ना। What stereotypes typically lead to, stereotype actually है कि वो डाउनवर्ड हमें लेके जा रहे हैं। फेयर एंड एक्यूरेट असेसमेंट बिल्कुल नहीं, अनबायस जनरलाइजेशन बिल्कुल नहीं, अनबायस देखो यहाँ पर है, देखो ये फेयर पॉजिटिव है, ये वाला पॉजिटिव है, फेयर जनरलाइजेशन ऑफ पॉजिटिव है, nuisance and understanding of individual unfair है, ये ये अनबायस्ड है, ये अनफेयर जनरलाइज ऑफ पीपल ये नेगेटिव है, है ना। आ, तो यहाँ पर इसका अगर मुझे मीनिंग नहीं पता, मैं यहाँ पर देखूँगा हिंदी में, ए, ये रहा <clears throat> ये रहा, लोगों के बारे में अनुचित माने व्यक्तियों को सूक्ष्म समझ नहीं, है ना। तो ये वाला जो है ए, बन गया राइट आंसर। लंबा लंबी टेल भी है और उनके अनुचित ये नेगेटिव है, क्योंकि रूढ़िवादिता नेगेटिव ये वाला मिल गया, है ना। जब आपको पता है कि ये कंसेप्ट नेगेटिव है तो नेगेटिव वाला ढूंढ लो, वो राइट मिल जाता है। कंजूसी, आलस्य, अपराधिता और बुद्धिमत्ता जैसे लक्षणों के संबंध में किस पर जोर दिया गया है? एक विशिष्ट समूह के अंतरित को वे कुछ व्यक्तियों के लिए विशिष्ट हैं, वे अपने विभिन्न आबादी में पाए जाते हैं, ये केवल एक ही श्रेणी के लोग होते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है क्या कंजूस एक ही कास्ट में, रिलीजन में या एक ग्रुप में पाए जाते हैं? आलसी लोग एक ग्रुप में पाए जाते हैं, अपराध प्रवृत्ति वाले एक ग्रुप में पाए जाते हैं, इंटेलिजेंट लोग एक में नहीं, सभी देशों में, सभी समाजों में, सभी ग्रुप में सभी तरह के लोग पाए जाते हैं। ये इंडिविजुअल का इंडिविजुअलिटी है कि वो कैसा है। तो किसी कौम को, समाज को, यूनिट को हम ऐसा नहीं कह सकते कि ये सारे का सारा ही जो है अपराध है, आलसी है, है ना। <clears throat> They are inherent to specific group, नहीं, ये गलत है, ये गलत है, बिल्कुल गलत। They are exclusion to certain individual, they can be found to across diverse population, yes. They only apply to single category, ये वाला गलत हो गया। तो राइट आंसर ये हमें ए, मिल गया है। हिंदी में भी देखना है, यहाँ पर मिल जाएगा। आगे चलते हैं। रूढ़िवादिता व्यक्तियों के बारे में हमारी धारणा को कैसे प्रभावित करती है? इंग्लिश में ये रहा, they highlight the individual uniqueness, how stereotype affect perception, नहीं, वो यूनिकनेस को इग्नोर करती है, uh, ये गलत हो गया। They recognise individual distinct quality, ये भी हो गया, uh, इसी के साथ मिल गया कि यूनिक, वो तो सभी को एक जैसा कहती है कि सभी जो है अपराधी हैं, सभी uh, लोग ऐसे होते हैं। दे ओवरलुक द यूनिकनेस, हाँ ये ओवरलुक है ना, आ, ये वाला हो गया, ये देखो यूनिकनेस, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये negative. They encourage understanding of human diversity, नहीं, ये भी पॉजिटिव। अब ऑडमेंट और कौन ये है, C is right answer here. Next है लैंगिक रूढ़िवादिता के बारे में चर्चा किन गुणों के जन्मजात और सीखा हुआ माना जाता है। इंग्लिश में यहाँ पर पढ़ लेंगे discussion gender stereotype what quality are challenge as being innate और लर्नड। एग्रेसिवनेस एंड कॉम्पिटेंटनेस कौन सी है अभी, <laughs> सॉफ्टनेस, जेंटल एंड, ये sterotype की बात हो रही है और sterotype में ये माना जाता है कि ये लड़कियाँ सॉफ्ट, जेंटल या वेल बिहेव्ड होती हैं, है ना। तो ये इन आ, आ, ये लर्नड नहीं उनको कहा जाता। अगर लर्नड समझेंगे इट मीन्स चेंजेबिलिटी है। मैं सॉफ्टनेस, मैं लड़का हूँ मैं भी सीख सकता हूँ, जेंटल मैं भी बन सकता हूँ, वेल बिहेव्ड मैं भी बन सकता हूँ, मैं लड़का हूँ। तो ये बेटर व्यू है, एजुकेशनल है अगर लर्नड हो तो। बीइंग इननेट वाला जो है सॉफ्ट वाला आ गया। What stereotype is often associated with girls regarding their interest and activity, being more interested in sports नहीं, लड़कों से है, preferring role playing dolls and dolls आ गया ना, पकड़ लो, ये राइट आंसर है। Having greater inclusion towards STEM, science, technology, engineering, maths, ये माना जाता है बॉयज़, स्टीरियोटाइपिंग है ये कि स्टेम uh, जो है uh, वो बॉयज़ के फेवर में है। Being less empathetic and nurturing नहीं, लेस नहीं है, ज़्यादा एम्पैथेटिक उनको माना जाता है स्टीरियोटाइपिंग में। एजर्शन है, एजर्शन को हिंदी में भी साथ में देखेंगे, ये रहा यहाँ पर रूढ़िवादिता। दावा क्या है, रूढ़िवादिता सोच से संबंध होती है, रूढ़िवादिता sterotype टी से थिंकिंग, यस हाँ, जबकि पूर्वग्रह प्रकृति भावनात्मक होता है, बिल्कुल ठीक है। रूढ़िवादिता के व्यक्ति में या समूह के बारे में निश्चित विश्वास या विचार शामिल होते हैं, जबकि पूर्वग्रहों में रूढ़िवादिता के आधार पर व्यक्तियों या समूहों के प्रति नकारात्मक दृष्टिकोण और भावनाएं शामिल होती हैं। तो ये पहले वाला बिल्कुल ठीक है, है ना। दूसरा की reason stereotyping involve fixed belief ideas about individuals और group, whereas prejudice involve negative attitude और फीलिंग टुवर्ड्स इंडिविजुअल और ग्रुप बेस्ड ऑन स्टीरियोटाइपिंग। तो दोनों ही ठीक है, बोथ वाले राइट आंसर चल रहे हैं। नॉर्मली जो पिछले इसी साल के क्वेश्चन है उसमें भी ये बोथ राइट और रीजनिंग राइट मिलती है। According to common stereotype what activity are boys typically portrayed as being more interested in? Role playing dolls नहीं, रीडिंग आर्ट नहीं, लड़कियां स्पोर्ट्स, कार, बिल्डिंग, ये लड़कियों का है। विवादों को सुलझाने में कम नाटकीयता नहीं, संघर्षों में नहीं, पढ़ाई में कम रुचि नहीं, छोटी छोटी बातों पर बहुत देर तक नाराज़ रहना। <laughs> <laughs> तो राइट आंसर ये है। लड़कों के व्यवहार के बारे में आमतौर किस रूढ़िवादिता का उल्लेख किया जाता है? ए, कम ध्यान देना और सुनने में अच्छा ना होना। हाँ, ये कहा जाता है कि लड़के कम सुनते हैं। पढ़ने लिखने में अधिक रुचि नहीं, संघर्ष में मुख्य सहयोगात्मक खेल में, हाँ ये वाला राइट आंसर है। इंग्लिश में यहाँ पर stereotype boys behaviour commonly mentioned being less attentive and not good at listening. Listening को लड़कियों के साथ ज़्यादा जोड़ा जाता है। मैं लड़का हूँ लेकिन ऐसे लिसन करता हूँ या हो जाती है कि सब कुछ अपना लोग मुझे शेयर कर जाते हैं। What is the typical stereotyping? Active listening है ना, जब तो बच्चा बंदा खुल जाता है दूसरा। What is typical stereotype associated with boys interested and play activity? Preferring quiet indoor नहीं, लड़कियों के साथ है। कीन इंटरेस्ट इन फैशन नहीं, लड़कियां। More interested in nurturing activity नहीं। Enjoy rough and tumble play and competitive sports, competitive sports boys के साथ है। D is right answer. According to common stereotype, what are girls often associated with the terms indoor activities, enjoying outdoor activity? बिल्कुल क्वाइट एंड मोर पेशेंस, हाँ बिल्कुल ठीक है। Wanting to understand everything and being creative, being manipulative, B वाला राइट आंसर है। What is associated with girls regarding emotional expression? Being more fragile, भावनात्मक अभिव्यक्ति में uh, अधिक नाजुक होना, ये राइट आंसर यहाँ पर है। What academic strength are girls typically associated with according to stereotyping? Being good at math नहीं, ये बॉयज़ को कहा जाता है। Being interested in video games and sports लड़कों को कहा जाता है। Being less suited to school, doing better in school, being less ये नॉर्मली कहा जाता है गर्ल्स को। नेक्स्ट है which of the following best define discrimination? Promoting diversity and inclusion, discrimination नहीं, uh, यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन को नेगेटिव लेके चल रहे हैं। जब इक्विटी की कंसेप्ट आती है तो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन हो जाती है। प्रोवाइडिंग इक्वल नहीं, acting unfair and prejudicially towards certain individual group, ये ठीक है, ये नेगेटिव है। अनकरेजिंग रिस्पेक्टफुल, ये वाला ठीक है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, ये वाला नेगेटिव है, ये राइट आंसर होगा। Discrimination can be manifested in various form including embracing diversity and respecting difference नहीं, restricting access activities job amenities based on certain characteristics, ये ठीक है। प्रमोटिंग इक्वालिटी पॉजिटिव हो गया, फेयर पॉजिटिव हो गया, राइट आंसर बी है। What can be reason for discrimination? Encouraging diversity and embracing differences नहीं, प्रोवाइडिंग इक्वल नहीं, Perceiving certain difference as inferior and marginalize individual based on them, लेकिन ये प्रेजुडिस की ज़्यादा तरफ जाता है। प्रमोटिंग रिस्पेक्ट ऑफ ऑल, क्योंकि नेगेटिव ये है, सिर्फ इसको सी को राइट आंसर यहाँ पर मान के चलेंगे। Discrimination primarily involve promoting fairness नहीं, providing preferential treatment based on individual characteristic बिल्कुल ठीक है। एक्टिंग ऑन प्रेजुडिस और stereotyping टू डिज, ये बिल्कुल ठीक है। सी मस्ट बेटर है, ये बेस्ट है। एनकरेजिंग इंक्लूसिविटी नहीं, तो ये नेगेटिव है। एक्शन, एक्शन आ गया ना, बिहेवियर, ये वाला, ये वाला राइट आंसर है। Stereotyping आर प्राइमरली आइडियाज़ और बिलीफ्स, थिंकिंग है, क्योंकि थिंकिंग में आइडियाज़ होते हैं, बिलीफ है, ये ग्रुप फर्स्ट है। डिस्क्रिमिनेट एक्शन नहीं है, एटीट्यूड प्रेजुडिस होता है, और पॉजिटिव एक्शन टुवर्ड्स इंडिविजुअल ये पॉजिटिव हो गया, ये वाला आएगा right answer, idea and belief. Prejudice is best described as positive negative attitude towards group, ये वाला है। न्यूट्रल भी नहीं है, पॉजिटिव भी नहीं है, डिस्क्रिमिनेटिव नहीं है, ये है negative attitude. Discrimination involve positive action भी होता है, पॉजिटिव एक्शन भी होते हैं यहाँ पर, लेकिन अनजस्टिफाइबल नेगेटिव एटीट्यूड नहीं, टेकिंग नेगेटिव एक्शंस, एक्शन है ना, एक्शन और नेगेटिव, ये रहा नेगेटिव और ये एक्शन, ये वाला राइट आंसर है। नेक्स्ट है what is the primary characteristics of stereotype based on stereotype? T से है थिंकिंग, थिंकिंग वाला कौन सा है, ये वाला बिलीफ, बिलीफ थिंकिंग का पार्ट है, ये याद रखना, और over simplified ideas, idea thinking का पार्ट है, और ग्रुप ऑफ पीपल है ना, C is right answer. Prejudice is primarily characterized being based on behaviour नहीं, बीइंग बेस्ड ऑन बिलीफ नहीं, थिंकिंग पर है। ई से याद रखना है, ई इमोशन से है, बेस्ड ऑन इमोशंस, ये रहा right answer. What distinguishes discriminate from stereotyping? Discrimination based on belief नहीं, एक्शन पर है। डिस्क्रिमिनेट बेस्ड ऑन इमोशन नहीं, एक्शन पर है। Discriminate based on behaviour, yes ठीक है, एंड एक्शन टुवर्ड्स इंडिविजुअल और ग्रुप, ये C is right answer. How stereotyping and prejudice related? Stereotyping are based on behaviour while prejudice based on belief, गलत हो गया uh, क्योंकि प्रिजुडिस ई इमोशन पर है। Stereotyping and prejudice both involve bias against people based on the group membership, ये भी ठीक है, ये ठीक है। B stereotyping are emotional in nature while prejudice involve thinking, उल्टा हो गया। Stereotyping and prejudice are unrelated concept, ये वाला बी वाला राइट आंसर है यहाँ पर। What distinguishes prejudice from stereotyping? Prejudice involve behaviour नहीं, stereotyping based on belief yes right है, और while prejudice is based on behaviour ये रॉन्ग हो गया।
Stereotypes are related to thinking, yes, while prejudice emotional nature, ये वाला सी वाला राइट आंसर है। How discrimination related to stereotypes and prejudice, stereotype and prejudice. Discrimination is based on providing equal opportunity, no. Discrimination is unrelated, no. है related. Uh, discrimination is behavioral manifestation of prejudice and हाँ, ये हमारे इमोशन में है, ये हमारी थिंकिंग में है और इसका इम्प्लीकेशन एप्लीकेशन क्या है कि एक्शन में हमने वो काम कर दिया, वो डिस्क्रिमिनेशन हो गया। What is the primary category of stereotyping? Thinking, आज जो थिंकिंग है कहाँ, ये फीलिंग है, इमोशन है, एक्शन है, थिंकिंग, ये वाला आ गया। इज ऑल, ये फर्स्ट पार्ट है। नेक्स्ट पार्ट होगा कि religious and linguistic diversity and related facts जो हैं इसके, वो नेक्स्ट वीडियो में होगा। आप देख सकते हैं, लिंक नीचे दिया गया होगा। Thank you. Doctor Tirath Singh, learn to actualize.